सभी साथियों को अपने विद्ध्य आर्लाइन प्रेट फार्म पे सभी साथियों को जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवा साथी और आप लोग जल्दी से ल्दी जुड़ जाएं अब आपकी कच्छाएं शुरू होने की संभावना हो चुकी है बच्चों आप सभी लोग बिना लेट किये हुए जल्दी जाएं जैसे ही आप लोग जुड़ते हैं आपकी कलास शुरू कर दी जाएगी साथियों और आप सभी लोगों को भगवान से राम चंद जी की पावन पवित्र भूमी से राम नौमी की अग्रिम बढ़ाई साथियों जैसा कि आप लोगों को पता है कल राम नौमी का तेवहार है साथियों और ऐसे तेवहारों के लिए साथियों आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद ऐसे पवित्र पावन तेवहार के लिए बच्चों आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद सभी लोगों अग्रिम बढ़ाई साथियों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर सवाल भी आप का चुका है मायरा यादो जी जुड़ चुकी है और सभी साथियों को जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों कि आप लोग की कलास साथियों लाइब हो गई हैं आप लोग बिना देरी किये हुए सभी लोग जुड़ जाएं मुहम्मत फिरोज जी मायरा यादो जी प्रीती जुड़ चुकी हैं और हमारे सहपाठी अत्सिग्र ही जुड़ जाएं आपकी कलास आल लाइन हो गई है बच कि आपके स्क्रीन पर लिख भी दिया गया है गीता बर्मा जी अंकुर यादो जी प्रीती जी मुहमत फिरोज जी मायरा यादो जी बहुत सारे हमारे विद्यार्थी लाइब हुए हैं और सभी लोगों को लाइब होने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यबाद तो चलि इसे आप लोग उत्तर को बताते रहेंगे आने वाला समय आप को लाबकारी होगा साथियों सीम्प बिल्कुल सही है साथियों है कि अभी तक 8 मारे च्हात्र हुए है और लोग लाइब होंगे संजयादों भी लाइब हो गए हैं अंकुर्यादों भी हो गए हैं गीता बर्मा जी प्रीती जी ताइप राइटर महोदे से निवेदन है कि जला सवाल लगाएं क्योंकि सवाल यह साल्व हो चुका है बच्चे इसको साल्व कर चुके हैं मुहम्मत फिरोज भी गीता बर्मा जी बहुत सारे विद्यार्थी लाइब हुए हैं जिन सब्दों के उत्पत्य का पता नहीं चलता बच्चों उन्हें क्या कहते हैं बहुत प्यारा सा सवाल है बच्चों आपके भविश्च के लिए बहुत प्यारा सा सवाल है साथियों और सभी साथियों को बहुत भन्यवाद साथियों जितने हमारे भाई बंदू लोग लाईव हैं सबको बहुत भन्यवाद चलिए जिन सब्दों की पत्ति का पता नहीं चलता साथियों उनको देशत सब्द कहते हैं आपका सी वाला पिकल बच्चों सही था उनको देशत अभी आपकी कलास में आफ लाइन में बोजल्दी पढ़ाया गया था बच्चों कि मारा यदो जी देश राज जी चलिए सवाल संख्यागला देखिए लिखा है बच्चों सदेव और पूछा है सदेव सब्द में कौन सी संद्री है साथियों आप लोगों को जानकारी है साथियों यह आपका देव लिखा गया है साथियों आपको पता है यहां पर ब्रिध्धी हुई है अब की मात्रा लगी हुई है बच्चों इसका जब हम संद्र बिच्चेत करेंगे तो सदा पलस यो अर्व और बच्चों यह आपकी ब्रिधी संदी होगी बहुत अच्छा सवाल है एक ब्रिधी संधिक आउधार है प्रीती जी मायरा जी विद्ध्यार्तों ने उत्तर भी दिया हैए सही उत्तर देने के लिए सवी लोग को बहुत बहुत बदाई प्रिती जी मुहम्मत फिरोज जी गीता बर्मा जी चलिए अगला सवाल देखें बहुत सिग्री आ गया है संजीव का संद्विछेत पूछा है साथियों देखो यह संजीव लिखा गया है और इसका संद्विछेत पूछा है तो बच्चों आपको एक जानकारी भी है यह मैंने आपको बताया था जब कभी भी बच्चों अनुस्वार होता है वो मा में बदल जाता है बच्चों और वहां पे बेंजन संद्व हो जाती है आप इसको जब बिगरा करेंगे यह जो आप आपका अनुस्वार है यह मा में बदल गया तो सम पलस जीव हो गया और यह बच्चों आपकी भ्यंजन संदी हो गई जैसे अलंकार है संजीव है बहुत सारे सवाल होते हैं बच्चों आप लोगों ने देखा सवाल बहुत अच्छा था सबग बढ़िया था आप लोगों अगला सवाल आ गया है निरा लंब हमारे सभी विद्ध्यार्थी बताएंगे कौन सा विकल्प इसमें सही होगा निरा लंब का संभिछेद करना है आप लोग जल्दी से करके बताएंगे बच्चों आप लोग जल्दी बताएंगे मौमथ फिरोज जी जी गीता बर्मा जी अल्टा गया चुकी है तो अर्मी राजपूद भी आ चुके हैं बहुत सारे बिद्ध्यार्थी हैं सबको बहुत बहुत धन्यबाद साथियों बहुत बहुत धन्यबाद और निरालंब बच्चों लिखा गया है उत्तर आप लोग बताईए, आप सभी लोगों के उत्तर से संतुष्टी अभी नहीं आ रही है, बहुत सारे बच्चे इसमें विशर संधी बता रहें नहीं पलस आलंब, ये गलत है बच्चों, ये हो जाएगा निर्धन आलंब, और इसम ऋम बाने आलंब आ बाने सहारा के, बच्चों देगषवर संधी होगी, विसर्ग नहीं, देगषवर संधी होगी, नेरालंब में निर्धन आलंब होगा, आप सभी लोग डिवाला उत्तर दे रहे हैं, आप सह उत्तर आया, शवी साथी भाई अगला सवाल देखें अभी तक पंदरा लोगों की इंटरी हुई है और निम्लिखित मेंसे सुध्य सब्दों को च छातना है आयूसुमान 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 चार प्रकार से लिखा गया है आज हमारे विद्ध्यार्थियों को इस बात की जवरत है, हमारे विद्ध्यार्थी बताएं कि आई इस समान इसमें कौन सा की है, जवरत इस बात की है कि हमारे बच्चों को सुद्वर्तनी के सवाल भी आने चाहिए, सफलता के लिए बहुत जवरी है बच्चों, इसमें आप देख रहे हैं ए बिकल्प और सी बिकल्प दोनों एक समान छप गया है किसी कारबस तो आप लोग बच्चों थोड़ा सा काम करेंगे कि आयुश्मान में ए और सी दोनों तो सही है है लेकिन सही तो बच्चों यह है कि नीचे हल लगना चाहिए यह थोड़ा टाइप राइटर की दिक्कत रही होगी टाइप राइटर टाइपिंग कमी है इसमें बच्चों आप लोग एक में हल लगा के सही है सी वाला विकल्प वह इसे जो बच्चे ए और सी बताए थे सही ही था लेकिन सही इस तर्के से होता है आप लोग थोड़ा सुधार कर लेंगे बोथ A and C एक में लगा लीजिए बाकि एक छोड़ दीजिए धर्मेल जी आ चुकी है कंचंत्र पाथी जी कहने का मतलब आ चुकी है और आप सभी लोगों को बहुत-बहुत धन्यबाद साथियों अगला देखो बहुत गजब का सवाल आया है मैंने आपको कई बार पढ़ाया भी है सुभी पाठक भी आ चुकी है कई दिनों के बाद पाठक जी कल बंद है कोचिंग लेकिन है कि आपको बहुत अच्छा पढ़ा जा रहा है उसमें अला प्रवाही ना करो कि आप लोग सोमार से आगे कलास लीजिए के चल रहा है बड़ी हाशे कलास पिछढ़का का मिवसा सरसा 22 में होता है भच्छों आप लोग उत्तर बताएंगे कोउसा सरस्द्ध सद्यों 22 अब होता है मेसी घृच्छी शीज़ लिखा है भक्त लिखा है प्राठ लिखा है गरंत लिखा है बहुत सारे हमारे विद्यार्थी बता रहे हैं कि गुरुजी सी लगा दीजिए और जो हमारे भाई बंधुसी बता रहे हैं वो सब पास आए सबी लोग बच्चों आप लोगों को पता है प्राण सेर को देख करके उसके प्राण निकल गए होस उड़ गए आम के दाम कितने हैं आपने साथ छातकार किये की नहीं किये हस्ताचर किये की नहीं किये ये बच्चों जितने भी वर्ड लिखे गए हैं ये सब बच्चों प्राण हो आत्मा हो मन हो साथ छात्कार हो दाम हो यह सब बच्चों हमेशा बहुबचन में आने वाले सवाल है ना इसलिए आप लोगों को जिन लोगों ने प्राण को बताया है उनका उत्तर बिल्कुल सही है साथियों, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग इतना बड़ी हां से पढ़ाई कहें, और सबसे अच्छी बात है कि आप कर रामनौमी हैं, और रामनौमी के सुभासर पर अभी सभ सब्सक्रिम बधाई भगवान राम चंजे के पावन पवित्र नगरी से आप लोगों को देवहार की बहुत-बहुत हार्दिक सुपकामनाई साथियों। चलिए अगला सवाल देखना है इसमें प्राण तो बच्चों आपका सही है। सवाल संक्या अगला देखिए बहुत गजब का सवाल आया है राम ने बाण से रामर को मारा। आराम ने बान से रामण को मारा देखो बचचों राम ने बान से इसको इसको मारा deny अब इसमें देखो जो मारने की किरिया है वह बान से हो रही है मैं इसमें पूच क्या रहा है बाल में कारक्क है अगर बच्चो राम ने पूछे ये तो आपका करता कारक है लेकिन बच्चो बांड पूछ रहा है मारने का साधन बांड है ये बच्चो आपका करण का मतलब होता है साधन और क्रिया पूरी हो रही है इसलिए बच्चों जो बाढ़ है वो आपका कर्म कारक है गलती ना करना यह वाला पिकल बिलकुल सही है और बच्चों जो रामण को लिखा है यह यह आपका कर्म कारक है अब आप लोग एक सवाल हमसे कर सो क्या एक वाक्य में कई कारक हो सकते हैं हां हो सकते हैं बट यह है जो पूछ रहा है हमें उसका उत्तर देना है बच्चों काजल यादो जी भी जुचुकी है सुभी पाठक जी अंकुर यादो जी बहुत सारे विद्ध्यार्थी हमारे लाइव हैं और ऐसे सभी विद्ध्यार्थियों को हार्दिक दिल से बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों आपने देखा रामने को अगर अंडरलाइन करता आप करता कारक बताते बान को पूछा है आप कोंची पूछे तो कर्म कारक हो जाता है इसलिए सात्यों छों ने पान से महारा आप आपका कर्म कारक है आप लोगों लो उत्तर देखा और लोगों ने उत्तर दिया भी इसके इसके लिए बहुत-बहुत धनबाज साथियों कारक का सवाल था अच्छा सवाल था ठीक है अगरिम सवाल के लिए हम लोग आगे चलेंगे सवाल को बढ़ाते रहेंगे और कार्याले में करने कार करने वालों से मुझारी से अब लोग तत्परता से धिन करते रहेंगे कार्याले में और काम करने वाले जो असिस्टेंट है वो भी ध्यान दें अगला सवाल है बच्चों कौन सा युग्म आ संगत है मैंने उसे पढ़ाया है करता कारक पेड़ से फल गिरा करकारक पृतिग्या प्रेमचंद का उपन्यास है आज कल वह घर पर ही है इसमें कौन सा असंगत है बहुत बढ़िया सवाल है बच्चों आप लोग उत्तर देंगे तो हमारा दिल खुश हो जाएगा इसमें गलती कहा है अब आप देख रहे हैं कि पेड़ से फल गिर रहा है या बच्चों पेड़ से पत्ता गिर रहा है अगर वो पेड़ से गिर रहा है बच्चों पेड़ से गिरा वो पेड़ से गिरा चाहे फल गिरा चाहे पत्ता गिरा चाहे बिल्ली छत से कूदी चाहे च चुहा बिल से बाहर निकला चाहे मोहन बाजार से घर गया तो अलगाव की द्रिष्टी होती है बच्चों और जब अलगाव की द्रिष्टी होती है तो अपादान कारक होता है जिन भाई बंधों ने अपादान कारक बताया है सभी भाई बंधों को तह दिल से बहुत-बहुत धन्यबाद हमारे साथी बहुत मिनासे में हैं और इसमें बच्चों आपादानकारक आपका सही है सभी साथी को बहुत-बहुत धन्यबाद गजब का सवाल था बच्चों आप लोग बहुत मिनाज से काम कर रहे हैं अपादान का रखोगा रोली बर्मा जी सुभी पाठक जी अंकुर्यादो जी काजल यादो जी बहुत सारे हमारे विद्यार्थी लाइब हैं और सबको बहुत बहुत धर्मत आर्मी राजपूच जी गीता बर्मा जी सबी लोगों भाई धन्यबाद हमारे सभी हो हम सब के हैं चलिए ठीक है कर का समान आर्थक सब्द क्या है बहुत अच्छा सवाल बच्चों आया है कर ये कर लिखा है बच्चों कर का मतलब होता है हाथ कि ये वाला विकल बाब का सहीए डी फार्ड डाग व बच्चों तोता हो जाता है और बच्चों अगर करी कर दिया जाए ये हाथी हो जाता है बच्चों अगर करी कर दिया जाए ये हो जाता है रसेदार सब्जी इस टाइप से आप लोग सारे सब्दों का ध्यन कर लिए इस टाइप में कितने सवाल बन सकते हैं बच्चों मुला में अदों भी आ चुके हैं बहुत सारे पिद्ध्यार थी सबी लोगों को राम राम भी लोगों को धन्य बाद कि आप लोगों ने देखा की सवाल का उत्तर मैंने एक लिखा था पाई मैंने बता दिया बच्चों सट्रृता के लिए आरी होना चाहिए जाधिय के विवाजी mina मैंने बता दिया बच्चों अरी किसकी प्राइबाची है अरी बच्चों जब अरी लिखा है अरी का मतलब सत्र होता है दुस्मन यह बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था इसमें बच्ची लग्डब्र कर देते हैं आप लोग नहीं करोगे मुझे पूर्ण विश्वास है सभी प्रिय भाई बंधू देख रहे हो कितनी अच्छी अच्छी प्राइबाची है इसे आप लोग बढ़ियां से तार करेंगे मुझे पूर्ण विश्वास है अगला सवाल देखेंगे बिरले का समान आर्थक सब्द क्या है दुरलब लिखा है गाढ़ा लिखा है घना लिखा है बेतीत लिखा है बहुत गजब सवाल है बच्चों आप लोग सवाल का उत्तर देने का प्रियास करेंगे अठारा नंबर सवाल का उत्तर बहुत विद्ध्यार्थी हमारे देना सुरू कर दिये हैं मौम्मत फिरोज जी आरध्या चोधरी भी आ गई गीता बर्मा जी चलो बताओ बिरले का समान आर्थी क्या होगा समान आर्थी का मतलब समान आर्थ को बताने वाला बिलोम नहीं पूछ रहा है बहुत सारे लोग डी बता रहे हैं मुलाय में अदो भी डी बता रहे हैं बहुत विद्ध्यार्थी डी बता रहे हैं याद कर लो सम्हल जाओ ने भी गच्चा खा जाओगे बच्चा चौदरी जी का उत्तर से अर्ध्यक आ गया बिरले का मतलब दुरलफ से है जैसे लोग कहते हैं ऐसे दुरलफ व्यक्ति बहुत बिरले ही पाये जाते हैं थोड़ा साम को लेरी ग्यान होना चाहिए सवाल कहां स से उठाया है इसमें वाला विकल्ब सही होगा अठारा नंबर का गल्ती ना करना भाईया दुरलफ होगा दुरलफ किसका तस्तम है दुला का चपत चंपत सब्द युग्म का अर्थ क्या है चपत और चंपत अच्छा सवाल है बच्चों चलिए आप लोग जल्दी से हम और चंपत और देखो नीचे आप इस देख रहे होंगगे चलिए बताएए और तो गुपत लिखा है गायव लिखा है अँआ हमता हो समीब लिखा है जल्Дि Uत्तर देतक है बहुत सारे बिद्यारति ओंका उत्तर आना स्वेर lock है कि न्हारों बिद्यारति भी उत्तर पर सही तरके से पहुच नहीं पारे औहे है बहूत सावे लोग उत्तर देने का पर्यास कर रहे है है और थौड़ा आपो लोग वैजार कर लेजिए क्राइब कर लोग उत्तर का मिलान कर लिजिये, कौनसा शाय है। जा सब्क्राइब कर लेना कहrene है। बिकप नंबर एको सही ठाराएंगे हम लोग गीता बर्मा को तर सही आ रहा है रोली बर्मा जी का रहा है राध्या जी सही बता रही है मुलाय म्यादों भी सही बता रहे हैं बहुत सारे विद्यारतिया गई टगरस सवाभ है साथियों और जिन्दगानी अगल रही तो नव्जवानी पिर कहा साथियों मैं करता हूं अध्यापक संजय अधों हमारे बीच में आ गये हैं और बहुत ढटे ढटे आए हुए हैं गुरुजी कहीं पढ़ा रहे हैं प्रोधित ना हो जाएं लेकिन मैं प्रोध नहीं करता हूं साथियों मिलने के लिए बहुत-बहुत आप लोगों को बढ़ाई राम नौमे की अग् हें अगरी कारत्य सब्द मूग के लिए गलत विकल्ब का चैन करना है उत्तर दिखाई पड़ रहा है आप लोग उत्तर दें भी कल्ब का चैन करना है ऐसे आप लोग पागल हो गये हो क्या मूग माने गोंगा मूग माने वाचाल और चुप और बिवस दिया है गलत बिकल्ब को चुनना है मुख का इसमें से क्या नहीं हो सकता है बहुत सारे बिद्यार्थी बिद्यार्थी बिता रहे हैं अनेकर्थी पूछ रहा है जल्दी जल्दी बताओ जितने भाई बंदू लोग बी को बता रहे हैं बहुत बहुत धन्यवास साथियों मुख का बिलोम हो जाएगा वाचाल अनेकर्थी में तो आएगा नहीं बिबस आएगा चुकि बिबस हो बोलने के लिए आप बोल नहीं पारे हूं प्रिती जी जुड़ चुकी है शिल्पी परजापती नहीं दिखाई पड़ रही है भाई प्रिती जी बहुत बहुत धन्यवाद नहीं अभी तक व्यास का बिलोंब क्या होगा शलो शलो बताओ मुलय है मुलय है मुलय है मुलय है समास समा Kriyankaharnaj样 अबंस को है अबूंश होता है दे तो व्यास ei इए के समाच का मतलब होता है बच्चों जोड़ना और याह-ब्यास का मतलब होता है अलग करना ऑच्छा सवाल था बहुत ब्यतर सवाल था साती परचार आगया है परचार चलने दीजे थोड़ा देर समास होगा शिल्पी परजापति जी को अपतर सहिए परचार को चलने दिजेगा हटाईएगा नहीं जिसका जलवा कायम है अब आगे डाट डाट मैं स्वहावल से आपकी कलास देख रही हूं स्वहावल से कलास देखने के लिए बहुत-बहुत धन्रबाद साइपाथी पूरे परदेश से लोग जुड़ें चाहे जहां के हो जुड़ें और मेनाज से पड़ें मुहम्मद फिरोजी कह रहे हैं जिसका जलवा कायम है उसका नाम सागरसर है जब तक सूरत चान रहेगा सागरसर का नाम रहेगा चलिए ठीक है बैमनस का विलूम क्या होगा जल्दी जल्दी बताईए आप लोग बैमनस का मतलब बच्चो बिसमता इसे कोई किसी से रोजाए किसी से किसी का विरोध हो जाए उसको बैमनस कहते हैं जल्दी बताईए आप लोग उत्तर बताओ भाई उत्तर बताईए आप लोग क्या होगा बहुत सारे विद्यार्थी सी बता रहे हैं और सी उत्तर बताने के लिए साथियों सबको बहुत बहुत धन्यवाद बैमनस का सौमनस होगा उत्तर से आकांचा मोरिया जी भी आ चु बहुत सारे विद्यार्थी लाईव हैं मौम्मत फिरोज जी सब लोग से उत्र बता रहे हूं बच्छों अच्छा सवाल था निमलिखित पद एक प्रत्य लगे से बने हुए है कौन गलत है इसमें इक प्रत्य नहीं है भावमिक सामाजिक दैविक बच्छों इसमें कौन सा गलत है देखो पत्रिका लिखा है और बच्छों पत्रिका में इक प्रत्य है यही आपका गलत है बाकि सम में एक प्रत्य है सातियों बहुत बढ़ियां सातियों बहुत बढ़ियां बहुत मिनात कर रहे हो बहुत बहुत धन्यबाद मौरिया जी एक स लखा गया अन्धायुग पूस्ता है अन्धायुग नातक किसका रुदी बताओं आप लोग हाणि नातक किसका है쳤 चार विकल्ब दिया है कि मोहन राकेश का नाम दिया है नरेश-मेटा का नाम दिया है प्रेम चंद का नाम दिया है और डी वाले विकल्ब में बच्चो धरम बीर भारती दिया है जो बच्चे लाइब हैं वो बताएं कि अंधायूग नाटक किसका है जल्दी से आप लोग उत्तर बता दें बच्चों जल्दी से बता दें कि बहुत सारे बिद्यार्थी बताना भी शुरू कर दिये हैं अंधायूग नाटक कि मोहर्राकेश धरम भारती धरम बीर भारती का सही है और बच्चों यह जो अंधायूग नाटक है यह बच्चों लिखा कब गया था कभी कभी पूछ लेता है 1954 इस भी में लिखा गया था बच्चों इसमें कितने भाग है पूछ लेता है वह चांच भाग है और इसका संबंध किस से है तो महाभारत से है इस सब जानकारी आप लोगों को होना चाहिए महाभारत इसका संबंध है और 1954 में लिखा गया था सभी साथियों ने उत्तर सही दिया है बहुत बहुत धन्यवा साथी चली अगला सवाल आप लोग टाइम का देखिए फिर हम सवाल देखेंगे सभी साथी नोट कर लिया करो कलम उठा करके लाप्रवाही ना करना आज आप लोग देख रहे हो युपी अगर नगर हमारे गाओं के करीब में जैनगरा गाओं है तमाम ऐसे मैंने देखा विद्यार्थियों को जिन्हों ने पर्चम लाराया आई एस में नौकरी करने के लिए यह परिच्छा टाप कर दिया लोगों ने आदित श्री वास्तो लखनों के रहने परिच्छा टाप किया है बहुत सारे बच्चे नौकरी पाएं शीति पटेल जी है रमेश बर्मा जी है नगरा के बहुत दूर की नहीं विल्लारगाट के बास पड़ता है बहुत सारे विद्यार्थि हैं अज्ध्या से जनपत से भी हैं बेटका नगर से भी हैं लकनव से बहुत सारे बच्चों ने हमले मीनाथ किया और आप उमीद करते हैं कि आप लोग भी विच्छ में ऐसे काम करेंगी इब सबढन का ने बोट गजब का सवाल है कि आप लोग उत्तर बताये धरमेंजी परिती जी मुलायम जी religion कि उपसर्ग किसे कहेंगी किसी सब्दकाँ अंस होता है वाकिकाइ तो रहे हैS कोई सब्दांस है CB काँ 她 हमें फिकल्ब जो लोग बता रहे हैं वो सब लोग पास है कि यह कर साइए उपसर्ग में बच्चों उपकार्थ क्या होता है जैसे आपका ये उपसर्ग लिखा है पूछेगा इसमें उपकार्थ क्या होता है उपका मतलब होता है बच्चों समीब गलती ना करना इंदी में उपसर्ग की संख्या बच्चों कितनी है इंदी में उफसर की संख्या कितनी है इसकी संख्या पूछेगा तो 22 बता देना आप लोग 22 उफसर गोते हैं इंदी बच्चों बहुत अच्छा सवाल है नीरस में कौन सा समास है वो तो अच्छा सवाल है बच्चों जल्दी आप लोग उत्तर बताएंगे यह नीरस लिखा है जब इसका आप लोग बच्चों संख्या करेंगे ना पे बड़ीक माता संख्या करेंगे तो छोटी बताएगा नी धरस हो जाएगा और नी का मतलब हो जाएगा बिना अरस का मतलब होता हरस के बिना अरस के अब आप लोग उत्तर दीजिए कि बहुत सारे विद्यार्थी ए बताने लगे उत्तर में अब जो अब जो इंद लोक शी उत्तर बताने लगे वह सब शही है उत्तर अब भी भाग हो जाएगा जाया सुआient अच्छा सवाल है, जितने बर्मा भी आ चुके हैं, राइगेट कोचिंग से शुकला जी ना आये हो, चलो ठीक है, जो नहीं लग पाये हैं, नहीं आ पाये हैं, कोई बात नहीं है, चलिए, हाँ, बिस्तर्ग संदी भी हो गिल ब्रस्ण परशी, संदी बिसर्ग हो जाएगी, स जितने जी बहुत देर से लगे हुए थे, लेकिन में ध्यान नहीं दे पाया, कोई बात नहीं है, पढ़ते रहे हैं, आप लोग, खलास का आनद लेते रहे हैं, निम्न में से कौन सा मिस्त्रभाग का उदाहण है, बच्चों मिस्त्रभाग का उदाहण पत पूछा जा रहा है, शुकला भी हैं, लेकिन दिखाई नहीं पढ़ रहे हैं, शुकला जी, लाइन मारो शुकला जी जल्दी से, जो भी बहुत सुन्दर है, आनन्द इंदोर जाती है, यदि पढ़ाई करोगे तो पास हो जाओगे, शूर्य दे हुआ और चिडिया, चाह चाहने लगी, इसम में आपको मिस्तर बाक का उदण बताना है, चलिये माना-शुकला जी उत्तर बताएए, क्या होगा, माना-शुकला उत्तर बताओ, क्या होगा भाई, अंकुर्य दी बता रहे हैं, मिस्तर पूछ रहा है, अब आप लोग गलती करते चले जा रहे हो, शुधार करो, सभी भाई आर्मी राजपूत का उत्तर सही आया है अंकुर्यातों को उत्तर सही आ खंच एमोशियंग से सी होगा यह पढ़ाई करोगे तो पास हो जाओगे यह जो तो सब्द है अब है लेकिन मिस्तर वाग की तरफ आपको ले जाता है यह के साथ तो आएगा और जो लोग द पढ़ाई को बेहतर बनाओ पढ़ाई को ऐसा बनाओ कि आपको दिक्कत नाए आसमान चूमने की बारी आई है संख्या बल से नहीं देखना का आज हम पढ़े हैं आज कम आये हैं पर सो जादा यह सब कोई मतलब नहीं है आप पढ़ेंगे तो आपका विकास होगा आपके ख करिये कौन क्या कर रहा है इससे कोई मतलब नहीं है कि कि दिका है सब्सक्राइब होगा बच्चों वह मिस्र पूछ रहा है ना हाँ डी सब्सक्राइब 27 नंबर सवाल देखिए जहां वाक्य की गती अंतिम रूप लेले पिचार के तार तूट जाएं वहां किस चिन्नका प्रयोग होता है अच्छा सवाल आया है बच्चों आप लोग जल्दी जल्दी उत्तर देंगे मुझे विश्वास हो जाएगा कि आप लोग सही बता रहे है उत्तर मानस चुकला जी आर्मी राजपूच जी शिलवी परजापती जी धरमेंद्र कुमार जी कंचंत्रिपाथी जी पूर्ड विराम बता रहे हैं और जितने बच्चे पूर्ड विराम बता रहे हैं उन सभी बच्चों का उत्तर 100% सही है जब पूर्ड विराम हो आते हैं चलिए ठीक है बच्चों पूबिराम उत्तर सही है वरा साम चाय भी पीते रहेंगे और आप पढ़ाते भी रहेंगे जिसको चाय पीना होगा बताईएगा आप लोग ठीक है कलास में पिला दिया जाएगा पढ़ाई करते रही है अगला सवाल पाथी जी करेक हमारे टीजी गुरुब का कोई लाइब नहीं है बच्चे सब घर गए है इस समय तो इसलिए लाइब नहीं होंगे कलास खुलेगी तभी लो लाइब होंगे इसलिए आकांचा मौरिया जी है पुरानी चात्रा हमारी है घंचन जी यह प्राश्विद्याले में ध्याबका भी हैं कि कु नहीं है कि सफलता प्राप्ट करो कैसा दाहिए चल्दी बताएए आप लोग तरदी बता ओको जल्दी बता है तullenह चाहा चाहार रहा से आगया पेड़न पाठन और कोचिंग शेय ति कुछ लोग शी बता रहे हैं कुछ लोग यह बता रहे हैं और समझ लीजिए आप लोग परशरम करके सफलता प्राप्त करो कुछ लोग उत्तर बता रहे हैं सुकला जी ध्यान दो फिर से किरिया नहीं पूछ रहा है मिस्तर भी नहीं होगा ये स्तरल वाक्य है ये वाला पिकल्प सही है ये सही है बहुत बढ़िया क्वेशन था अगला क्वेशन देखिए वाक को पढ़ना उस खंड को चैन करना है जहां पर गलतियां हो राज कुमार मोरिया भी जूर चुके हैं चलो बच्चों बताएं इसमें क्या होगा जल्दी बताएं इस तवाल का उत्तर क्या होगा हमारा जीवन दिहाती ना रहकर सारी हो गया है उसमें बलकि आत्मेता के तत्त भी नश्ठ हो गये हैं वाक में कहां तूटी है जल्दी बताएं इस जल्दी बताओं बच्चों उसमें और बलकि दोनों सब्दें एक साथ प्रयोग हो सक रहा है नहीं हो पा रहा है अमारा जीवन देहाती ना रहकर सहरी हो गया है उसमें इसके बाद बल किया गया है वो बल्क जो सब्द है वो आपको डिश्टर्ब कर रहा है सभी लोग उत्तर देने का प्रयास करें सी वाला बिकल बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं आकांचा जी भी बता रहे हैं हमारा जीवन देहाती ना रहकर सहरी हो गया है उसमें बल की अब उसमें बल का कोई संबंद नहीं है सिवाला बिकल बिल्कुल सही है सिल्पी परजापती जी अगला सवाल अगला सवाल देखें भाई सवाल एक में मिला हुआ है सवाल असपस्ट ने दिख रहा है उसमें यहीं अंतर है कोई तुटी नहीं जल्दी साप लोग उत्रपद रहे सर क्वेस्ट दिख नहीं रहा है ठोड़ा सा कुछ है देख कम रहा है कुस्षन का समझने में थोड़ा सा कम समझ में आ रहा है इस मधिल का क्वस्ष dumbbell कब श Low-ani22 कर पा रहे है क्या हुआ बच्चिन विलीक पा रहे हैं समझ में कमा रहा है क्यों से सव चैन करना है जिससे देखा ना सके जिसे सुना ना सके जिसे जाना ना सके बताईए जल्दी प्रोली बर्मा जी ओत्तर सही था बिलकुल आला ठीक है इसमें बताईए भाई अच्छा सवाल है यह अग्गे लिखा है गे का मतलब होता है जानना और आगे जिसको जाना ना जा सके उसी बत्चों अग्गे कहते हैं यह सवाल होगा और यहां एक समास भी बनेगा नई तत्पुरू समास भी बनेगा पूरा नाम बताईए जो लोग जानते हों कमेंट करके अचिक बताया पूरा नाम आपकी परिच्छा में आता है जिनको जानकारी है लिख के बतादें अग्गे का पूरा नाम क्या था शच्दानंद हीरानंद वात्यस्यान अग्गे चलो ठीक है अगला सवाल आप लोग देखेंगे जल्दी आप लोग उत्तर बताएं अवात्यस्यान अग्गे होगा भईया देगए वाक्यांस के लिए सब्द का चैन करो 25 बर्स पूरा करने के उपलक्ष में कौन साउत्सो मना जाता है कि रख जैनती कि रज़त जैनती कि इन में से कोई नहीं बहुत बढ़ यहां सवाल है बहुत अच्छा सवाल है कि मानिश शुकुला जी बता रहे है गुरुजी बी लगा को 25 बर्स पे आप करद जैनती होती है कि सब बर्स पे सतापदी होती है कि अच्छा सवाल था बच्चों सही आप लोगों ने उत्तर दिया है बीवाला उत्तर स्रेजन्ति हो जाएगा आप लोग दिर दिरे करा छोड़ भी रहे हैं बहुत सारे विद्ध्यार्थी गलती करते हो आप लोग पढ़ते रहे हैं भागो ना कि ए सब्सक्राने चलो अगला सवाल देखिये का दॅदा-प्र scrac में से कुनियैं सुमित से रोया जाता जाता हैं कि कौन सा वात दो इसमें होगा कि सुमित से रोया जाता है पज़्यार्च होगा कि कर्म नहीं होगा बास विद्यार्थी जो लाइब हैं उनका सब का उत्तर भावाचा रहा है मैंने कहा था खाया जाता है पिया जाता है रोया जाता है या रोया नहीं जाता है सब आपको पता है और आप लोगों को जानकारी है बच्चों की इसमें आपका भावाच होगा राजपूर जी लिख रहे हैं टाइमिंग तो हो गया है गुरु जी इसलिए बहुत सारे बच्चे छोड़ें कलास टाइमिंग हो गया है लेकिन अभी थोड़ा सा कलास और आगे चलने की संभावना बनी हुई है और रिजिनिंग की कलास आज संभावता नहीं चलेगी बच्चों कि इस समय करें पेट में गुगुड़ाट हो रही है अब इनके गुगुड़ाट कैसे ठीक होगी बताइए हूं कि खेला करते हैं अगला सवाल देखें मित्र के चुनाओं की डाट डाट पर जीवन की सफलता निर्वर करती है अपचारिक उपयोगिता की सार्थकता अच्छा सवाल है मुला मैदव करें इसा ना कहो गुरो जी तब कैसा कहा है भाईया चलो बताओ इसमें क्या साही होगा मुके स्यादो जी का उत्तराना चाहिए मित्र के चुनाओं की सार्थकता पर जीवन की सफलता निर्वर करती है मित्र के चुनाओं की सार्थकता पर जीवन सफल हो सकता है अगर मित्र सार्थक है तो जीवन सफल है मित्र अगर नुक्ता चीनी करने वाला है चुरकट प्रविर्थका है च्छली है आस्तिन का सांफ है तो काम नहीं हो पाएगा ऐसे सवाल पर दिमाग लगाने की जोर होता है बच्चों हंकुर यादो जी आर्थी पांडे जी और बहुत सारे विद्ध्यार्थी लाइब हुए हैं सब को बहुत बहुत धन्यबाद सातियों कि अब थोड़ी सी कलास और चलेगी लंबे आप लोग हटिएगा नहीं विद्ध्ध में दोर चलाएंगे इसके बाद बंद करेंगी अगला सवाल है बच्चों देखिए आठ कनावजिया नव चूले लोकों दिका अर्थ क्या होता है बतावा कनावजिया क्यतना है आठ हो इससी स्थिति में आप बताइए क्या होगा वे हाल है ज्यादा जोगी मठुजार आठ कनवजिया नव चूले लोकों उक्तिकार्थ क्या है मस्त रहना ना बाबा खाक करना ना बाबा अलगाओ की स्थिति है चुलवा क्यतना है क्यों लेकर भागी क्यों लेकर ना भागी तो फिर पटकी पटका सुरू किसी ती हो जाएजी आप लोगों का और परचार पूरा चलने दिया करो परचार से ही चाय मिल सकती है कि बहुत मैगाई है कमर तूट गई आगे डाट डाट परधानी में और तूट गई चूड़ी कलाई में आगे डाट डाट लडाई में आप लोग जानते हो आगे देखो भाई तुलसिदाज की लाइन आ गई बहुत अच्छा सवाल है पर उपदेश को सल्वहु तेरे लोकों क्तिकार्थ क्या है तुलसिदाज जी कहते हैं कि दोसरों को अब देने से पहले अपने गिरेबान में जाको कि आप क्या कर रहे हो जैसे आज की राजनीत में होता है किसी पार्टी के वेक्ट नहीं है सपा भाजपा अरोब लगाए बाजपा पर लगाए सपा बसपा पर लगाए बसपा पर किसी को अब देने से पहले उसे अपने गिरेबान में जाको इसे मात्मा गादी जी ने तूर्बा को नमक खाने के लिए जब मना किया था बच्चो उन्होंने पहले से नमक खाना कम कर दिया तो किसी को अब देने से पहले उसे अपने लाइफ में पहले लाओ उसे अपने ब ब्यवहार में बदलाओ लाओ तभी तब अधिकम होगा। ब्यवहार में परिवरतन दिश्रों को लाके सिlaунगी, पहले, अपने ब्यवहार में परिवरतन लेया। अपने परिवरतने लेया, तब ने अंपने तौर मतलब आपका सही πάात। चलिए ठीक है। बहुत सारे भाई बंदू ने उत्तर दे रहे हैं तो ठीक तो है दूसरों को देने से पहले अपने गिरेबान में जाग लो कि चलिए चलिए आगे चलिए कि बिस्मे अस्थाई भाव कि स्रस्का होता है कि आपको बिस्मे होगा कब जब अद्भुत होगा तब देखो बच्चों हासरस का हास होता है शांतरस का निर्बेद होता है अद्भुत का विस्मे होता है और विभस का जुगुपसा या घेड़ा होता है लोग बता रहे हैं सारा उत्तर सही बता रहे बच्चों चलिए अंकुर यादव जी मानस सुकला जी गीता बर्मा जी आकांथा मोर्या जी अर्थी पांडे भी लाइब हो चीकिए टिजीटी की साथ 17 है डिपक गवर जी अर्थी पांडे जी बहुत सारे विद्ध आर्थी बह आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ाई किया है जब इसमें हो जाए है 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 ना देख ये सोदा सिसू के मुख में सकल बिश्ट किया चण भर को अब बनी अचेतन हिल न सकी को मलकाया ये बच्चों अदबुत है बिश्मेरस हो जाएगा याँ पर अदबुत हो जाए बहुत बहुत धन्यवाद धाय धाम काम सबत्यागी में कौन सा चंद है जल्दी जल्दी आप लोग उत्तर दे मात्रा लगा के देख लो बहिया जल्दी जल्दी बताओ उत्तर आ रहा है जल्दी बताओ आप लोग इसमें कौन सा चंद होगा लोग चौपाई बता रहे हैं चौपाई मात्रा लगाओ तो दो तीन तीन दो पांच एक छे दो आठ एक नौ नो दो ग्यारा ग्यारा हुर चार पंद्रा में में हो जाएगा 16 ग्राइद हो जा रहे हैं चौपाई से बढ़ रहा था लेकिन आगे की लाइन दिया नहीं है तो आप लोग क्या लगाओगे चाव्पाई। पाउपाई लगावाई दिया हो अंकुर यादो जी रिजनिंग भाई संजेशर जी देपक गवर जी अर्ती पांडे जी शिल्पी परजापती जी आचुकी हैं बहुत बहुत धन्यबाद जो जगहित पर प्राण निछावर है कर पाता जिसका अतन है किसी लोक हित में लग जाता ओ परियुक्त पद्यांस में कौन सा चंद है बच्चो मात्रा लगा के जल्दी जल्दी देख लीजिए कौन सा चंदोरा है जो जगहित पर प्राण निछावर कर पाता जिसका अतन है किसी लोक में लग जाता आप लोक जल्दी से उत्तर बताने का प्रयास करेंगे देखो हर गीत का वह हुआ भी लिखा है बरवई लिखा है रोला अहुर द्जाहा हर गीत का 28 मात्रावाला होता है बरवे बाला रोला में 24 तो लगा लीजिये मात्रा लगाओ भाई दो दो चार दो छे दो आठ तो दस एक ग्यारा बारा बारा दो चौदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उन्नीस बीस अब बीस चार कितना हुआ 24 जल्दी जल्दी आप लोग उत्तर बताईए अब कुछ लोग बरवे बता रहे हैं बरवे काहे बता रहे हैं अमार भाईया मात्रा लगा के च्यक कर लो गलत ना करो मात्रा लगाईए देखिए मात्रा कैसे आ रही है कि आप लोग मतर लगाई देखिए 24 मात्रा है की नहीं है चोबिस मात्रा आपको दिख रहे हैं 2 2 4 2 6 2 8 2 10 11 12 24 16 16 18 18 अगर 24 मात्राइं आ रही है बच्चों तो रोला हो जाता है जिसको काविछंद कहते हैं हर गीतका बच्चों 28 वाला होता है हर गीतका में 28 होता है रोला में 24 मात्राइं होती है ग्यारा तेरा पर्यती होती है रोला में और हर गीतका में 16 बारा पे होता है लेड़ चला साथ में तुझे कनकजियों विच्छुक लेकर सड़ जनक में अलंकार बताना है बच्चों वो गजब का सवाल आया है सभी हमारे बहादूर सेर जो लाइब है वो उत्तर बताने का प्रयास करें लेड़ चला साथ में तुझे कनक जियों विच्छुक लेकर सड़ जनक में आपको मैंने बताया था बच्चों जहां कलपना की जा जहां मतलब संभावना की जाती है जब जयोंत्यों का सवाल आता है तो उत्प्रेच्छा लंकार हो जाता है जो लोग उत्प्रेच्छा बता रहे हैं सबको बहुत बहुत धन्यवाद साथियों आप लोग बहुत बढ़ियां उत्तर दे रहे हो सभी सातियों को बहुत-बहुत धन्यवाद उत्पर अच्छा लंकार होगा इसे पर मुझे बच्चों एक लाइन याद आ गई जैसांकर परसाद जी की ले चल मुझे भुला दे कर मेरे नाबिक धीरे धीरे परसाद जी की लाइन है इसलिए उनको पलायनवादी कहा जाता है बहुत गुर्णे सवाल आया था बच्चों उत्परेच्छा ही होगा उत्परेच्छा ही होगा अगला सवाल आप लोग देखेंगे सातियों खतरनाक ना है भाईया ले चल मुझे भुलावा दे कर मेरे नाबिक धीरे धीरे भाईया परसाद जी की लाइन है इसे परसाद जी को पलायनवादी कहा जाता है सातियों आज के लिए इतने सवाल ही टाइप हुए थे और सवाल नहीं टाइप हुए हैं तो कल का सवाल बच्चों कुछ बचा हुआ है अगर आप लोग कमेंट करके जल्दी बताएं अगर चाहते हो तो कल अलवा सवाल थोड़ा सा हल करा दें और आगे और नहीं तो आप लोग जैसे आदेश करें तो कलास को आज की डेट में इसी पर समाप्त कर दिया जाए ताइम से कलास चली थी आपको लगबख सवाल बताए भी गए हैं सभी लोग करें गुड़ नाइट गुड़ नाइट का मतलब हुआ कि कलास आज की आपकी रोकी जा रही है और कल हो सकता है दिन में लाइब कलास आपकी चलेगी तो आधे गंटे पहले आपका वह बहुत सब्सक्राइगी तो अब दिल नहीं लग रहा है अब आज की डेट में कलास बच्चों रोक रहा हूं फिर कलाप से मुलाकाल करते हैं सभी साथियों को लाइब होने के लिए शुबरात्री धन्यवाद आप सभी लोग को राम नौमे की अग्रिम बढ़ाई साथियों